पंद्र नवंबर दो हजार तीन की अब्ज़क्त वाने का दूसरा पेज का अंत इसमें बात चल रही थी जब अपनी सेट पर सेट हो जाते हैं तो कभी अपसेट नहीं होते हैं तो भिन्ने भिन्ने सेट सिटियों की सीट पर सेट रहो तो कभी भी अपसेट नहीं होंगे अपसेट होते हैं तो अपने से भी असम्तुष्ट होते हैं और दूसरों से भी असम्तुष्ट होते हैं इस सीजन की पहली अज़तवानी में इस वर्ष का विशेश पुरुशार्थ बताया है ना अप्षैट होना है, ना अप्षैट करना है, संतुष्ट रहना है और दूसरों को भी संतुष्ट करना है अगली बात बोली है, ब्रह्मा बाप से प्यार है ना कितना प्यार है? बहुत है, बहुत प्यार है, तो प्यार कारिस्पेंट बाप को दिया है क्या रिश्पंड दिया है? 15 नवंबर 2003 की वानी का तीसरा पेज बाप का भी प्यार है, तब तो आपका प्यार है ना? बाप का प्यार न होता, तो आपका प्यार कहां से आता? तो रिटर्न क्या दिया? कहे का, बाप के प्यार का रिटर्न क्या दिया? प्यार का रिटर्न है, प्यार का रिटर्न है, समान बनना, यही रिटर्न है, किसके समान बनना? ब्रह्मा बाप के समद बनना तो ब्रह्मा बाप ने तो 18 जन्वरी सन 69 को शरीर छोड़ दिया सुक्षम बतनवासी हो गए तो कैसे समान बनेंगे है है समान कैसे बनेंगे है समान कैसे बनेंगे हो तो इस स्थूल शरीर के बंदोनों से परे हो गए सिर्फ सुक्षम शरीर का बंदन रह गया वो भी दीरे दीरे समात होता जा रहा है दीच रूप स्टेज में आकर के दूसरा पार्ट पकड़ लिया हुँकी स्टेज का क्योंको सुक्षम बतन से भी उंती स्टेज कौन सी होती है निराकार बीजरूप स्टेज है निस्संकल्पी स्टेज है परमदामी स्टेज है ब्रह्म लोग की निराकारी स्टेज जो शिव की है हैं शिव है निराकारी है निर्विकारी है और निरहिंकारी है तो ये समान बनने की return देना है अभ्यास कौन सा बताया था इसके लिए अभी-भी अभी-भी शाकारी अभी-भी आकारी और अभी-भी निराकारी स्टेज में तिकने का अभ्यास करना है तो यही return है यह season का first turn है तो first में first number आ गए है बाप दादा को भी जितने ज़्यादा बच्चे दिखाई देते हैं तो बाप दादा को बहुत अच्छा लगता है जितना हाल बनाया है उतने ही आते हैं माना जितने जितने हाल बनाते जाते हैं उतने उतने आते जाते हैं अभी बड़ा हाल बनाओ तो भौत आवे इससे भी बड़ा हाल बनाए अभी देखो अभी भी जितना बड़ा हाल बनाया है तो फुल हो गया है ना ये फुल होना इशारा करता है कि और बड़ा बनाओ हाल सज जाता है ना और ऐसी शेष्ठात्माँ से हाल सजा हुआ है तो कितना अच्छा लगता है मध्वन बाले भी चाहे शान्तीवन हो चाहे पांदवभवन हो अगर खाली खाली होता है तो अच्छा नहीं लगता है बरा हुआ होता है तो अच्छा लगता है कि मधुवन वालों को एक आंते चाहिए ज्यादे भर जाते हैं ज्यादा धीर भार हो जाती है तो अच्छा लगता है या मधुवन वालों को अशांती होती है ज्यादे लोगों की कठे होने से मधुवन वालों को ज्यादे लोग आ जाते हैं तो अशांती में सूस होती है अच्छा लगता है या अशांती में सूस होती है अच्छा नहीं लगता है ना एक आंत चाहिए बना अंदर से कोई जिस्टर्ब होता है और उसके आसपास चारो तरफ कोई भेड लगा की कठी कर दे तो उसे अच्छा लगेगा अच्छा नहीं लगेगा अब आब्याक तो बाप दादा तो जानते है तो पूछा एक आंत चाहिए एक आंत हद का या बेहद का चाहिए बेहद का एक आंत क्या होता है एक के आंत में रहना एक का आंत जानना अर्थात तंत जानना रहसी क्या है उस रहसी को पहचान लेना तो एक के आंत में रहना ये है बेहद का एक आंत और जो इसे एक आंत में नहीं टिक पाते हैं उनको फिर इस्थूल एक आंत चाहिए ज्यादा भीडबार अच्छी नहीं लगती तो पूछा एक आंत चाहिए कि संगठन रिमजिम अच्छी लगती है फिर भी बीच बीच में एक आंत मिल ही जाता है अच्छा डबल विजेशी भी आए है अच्छा है डबल विजेशीयों से भी मधुवन का संगार हो जाता है क्योंकि मधुवन इंटरनेशनल हो जाता है ना देश और विजेश के सभी कठे हो जाते है अच्छा है बाप दादा ने दादी का संकल्प सुना संकल्प है आज सवेरे क्लास में दादी जी ने सभी को देश विजेश में सेवा की धूम मचाने का संकल्प दिया था भारत का कोई भी गाउं कोई भी देश इस वर्स संदेश से वन्चित न रहे ऐसा प्लेन बनाओ ये दादी जी ने संदेश दिया तो बाप दादा ने दादी का संकल्प सुना संदेश सुना संकल्प दिया है न अच्छा है देखेंगे इस संकल्प को विदेश पूरा करता है या भारत पूरा करता है संदेश तो मिलना चाहिए कितनी आपको प्राप्ती हुई बाप मिला, खजाना मिला, पालना मिली कम से कम अपने भाई बेहनों को संदेश तो पहुँचना चाहिए तो लहना तो नहीं देंगे न किनों को संदेश पहुँचना चाहिए अपने भाई बेनों को अपने भाई बेन कौन है बस जो ब्रह्मा की संतान बने हैं वो ही अपने भाई बेन है उनी को संदेश देना है दादी का संकल्प क्या है और बाप दादा क्या पूछते है दावी ने क्या संकल्प दिया देश विदेश में धूम मचनी चाहिए भारत का कोई भी गाउं न रह जाए उस इसाब से तो गाउं में तो बहुत सेवा कम हुई है बड़े बड़े शहरों में तो ब्रह्मा कुमारी इसुरी विश्विद्याले का नाम जानते हैं लेकिन गाउनों में तो आवाज भी नहीं है और फिर सभी देशों में धूम मचनी जाए दुनिया में देश तो बहुत है तो दादी ने इस थुल रूप से कहा है या कोई गुई बात बोली और बाप दादा किस तरह बोल रहे हैं कम से कम बाप दादा ने सब्द क्या लगा दिया कम से कम अपने भाई वेहनों को तो संदेश पहुचना चाहिए कौनसी दुनिया में संदेश पहुचना चाहिए इतनी आवास तो फैले इतनी धूम तो मचे पहले ब्रामनों की दुनिया में चार और संदेश फैलेगा कि बाप प्रैक्टिकल में आया हुआ है उस आये हुए बाप के एक अंत में जाना है उसे एक का अंत पहचना है तो ये संदेश तो पहुचना चाहिए इस संदेश की शुरुवात कब से हुई हैं 76 से बाप का प्रतक्षता वर्ष मनाना शुरू हुआ और 76 के लिए ही गोशना की गई थी 66 में कि पुरानी दुनिया का विनास और नई दुनिया की स्थापना होगी तो पुरानी दुनिया का विनास और नई दुनिया की स्थापना क्या चुटकी में हो जाएगी कितना बड़ा विश्व है इतने बड़े विश्व में एक ईशोरिय संगठन का पहले सेंपल बनना चाहिए तो संच्यत्तर से शुरूआत हुई ब्राह्मनों की जो आधार मूर्त दुनिया है अथवा जो ब्राह्मनों की विज रूप दुनिया है तो संदे से देने की संच्यत्तर से शुरूआत होई थी क्या? क्यों नहीं? उस से पहले सुरूआत होई? संच्यत्तर को ही बाप का प्रिटक्षता वर्स क्यों मनाया गया? इसलिए है बनाया गया, कि सं शत्कर तक, सं सहतालिश से लेकर, तीस वर्स ब्रह्मा के पूरे होते हैं, कितने? तीस वर्स ब्रह्मा के पूरे होते हैं, ये पहली मूर्ती परतक्छ होती है 47 से पहले के जो दसवर्स है, वो है बक्ति मार्क की फांडेशन के, वहाँ ओम की ध्वनी लगाई जाती थी बक्त लोगों की तरह, पुरानी संस्त की गीता के अर्थ बैठ सुनाई जाते थे, जैसे दुनियावी बक्त लोगों सुनाते हैं, उस समय ज्ञान की शुरुवात नहीं हुई थी, तो ज्ञान का आरंभ करने के लिए ब्रह्मा के मुख से शास्त्रों में जैसा लिखा हुआ है, कि पहले पहले वेद बानी निकली, ब्रह्मा के मुख से उच्छास निकला और वेद निकले, विद माना जानना, जानकारी, वेद माना जानकारी, तो बेसिक नालिज के बतौर आत्मा, परमात्मा और इस सष्ट के आदिमध्यन्त की जानकारी ब्रह्मा की पहली मूर्ती के द्वारा मिली और उसके लिए टाइम निर्धारित हुआ तीस साल अगर सौ साल के संगम में से ब्रह्मा के तीस साल निकाल दें, तो कितने वर्स बचते हैं, संचेतर से लेकर के 2036 तक कितने साल बचते हैं, हैं, साथ साल बचते ना, तो तीन मूर्तियां हैं, शिव जैंती गाई जाती है, या गाई जाएगी, या प्रतक्षता होगी, शिव के जन्म की प्रतक्षता होगी, प्रतक्षता रूपी जन्म होगा, तो तीनों मूर्तियों के द्वारा शिव प्रतक्ष होगा, या सिर्फ एक ब्रह्मा की मूर्ति के द्वारा प्रतक्ष मूर्ली में क्या बोला है मूर्ली में तो बोला है कि सिर्फ सिवजेंती नहीं कहना चाहिए क्या कहना चाहिए सिवजेंती तो एक मूर्ती की प्रितच्चता तो 1947 से लेकर 1906 तक 30 साल में हुई लेकिन दूसरी दो मूर्तियां कौन सी है उनके बारे में किसी को पता नहीं था तो संचेतर को बाप दादा ने बाप का प्रतक्षतावर्स गोशित गिया क्योंकि ब्रह्मा था तो अर्थी होता है बड़ी मा मना संचेतर तक कौन प्रतक्ष हुआ जो संचेतर की बड़ी मा है वो छोटे-छोटे बच्चों के सामने प्रतक्ष हुई दुनिया भी रीति से भी बच्चों के सामने पहले बाप प्रतक्ष होता है या मा प्रतक्ष होती है मा प्रतक्ष होती है चोटे चोटे बच्चे वो मा को पहले पहचान लेते हैं क्योंकि मा से प्यार मिलता है तो वो मा के प्यार की भासना उनके दिल में बैख जाती है फिर मा के द्वारा बच्चों को किसका परिष्य मिलता है बाप का परिष्य मिलता है तो बेसिक नालिज की जो परिपक्कुता ब्रह्मा के द्वारा हुई उसा परिपक्कुता ने ब्रह्मा की सोल ने सुक्षम शरीर को परिवर्तन करके बीजरूप स्टेज धारन करना शुरू कर दिया क्या? शरीर भी कितने हैं? बक्ति मार्ग में भी तीन प्रकार के आत्मा के शरीर माने जाते हैं एक ये स्थूल शरीर दूसरा सुक्षम शरीर और तीसरा कारण शरीर बीजरूप तो शिष्टी नाइन से दादा लेखराज ब्रह्मा ने सुक्षम शरीर धारन किया वो सुक्षम शरीर धारन करने का समान बनने का लक्षे बाबा ने नहीं दिया है वास्तम में बाबा ने जो लक्ष दिया है वो ब्रह्मा की सोल जो सुक्षम शरीर धारन करने वाली थी संच्यत्तर से पहले वो ब्रह्मा की सोल बीजरूप स्टेज धार्ण करके कोई ब्रह्मन बच्चे में प्रवेश कर जाती है। कौन से ब्रह्मन बच्चे में प्रवेश करती है। जो ब्रह्मा के बड़े चार पुत्र माने जाते हैं मानसी पुत्र। सनत्चनंदन, सनातन और सनत्कुमार उनमें सनत्कुमार को ज्ञान के आधार पर सबसे बड़ा माना जाता है जिनके नाम के आधार पर देवी देवता सनातन धर्म का फाउंडेशन परता है वो ब्रह्मा का बड़ा पुत्र जो सनत्चनंदन और सनत्कुमार उनमें जो आखिरी पुत्र है है तो छोटा लेकिन ज्ञान में बड़ा होता है तो मुरली में क्या को बोला जो ज्ञान में बड़ा सो बड़ा ठेरा तो बाप ने जो नालिज धी ब्रह्मा के द्वारा उस नालिज को धार्न करने में जो तीखा बच्चा ब्रह्मन बच्चा गया उसमें ब्रह्मा की सोल प्रवेश कर जाती है वो बच्चा ब्रह्मा की सोल को माता को अपने मस्तक पर धान करता है क्या कहते हैं मा की आज्या बाप की आज्या सर माथे पर तो बाप तो जोति बिंदु है तीसरे नेत्र के रूप में वो तो दूसरी मूर्ती में शंकर का तीसरे नेत्र दिखाया ही जाता है लेकिन चंद्रमा के रूप में जिसे ने सीतल पार्ट बजाया वो ज्ञान चंद्रमा ब्रह्मा जिसकी रहबरी में रोशनी में कीरे मकोडे जैसे विच्छू टेंडन जैसे दुख देने वाले बच्चे भी पलते रहे ऐसे ज्यान चंद्रमा को शीचलता धान करने वाली सोल को संकर ने अपने मस्तक पर धान कर लिया वो चंद्रमा संपून होता है या अपून होता है? अपून होता है माने क्रश्न की सोल संचेतर में संपून नहीं बन जाती है सिर्फ बीज रूप धारन, बीज रूप स्टेज धारन करने में परिपक को होना शुरू होती है तो वो बीज रूप स्टेज जो है दो आत्माओं की परिपक स्टेज में होती है संचेतर में वहां से बाप की प्रिटक्षता होती है क्योंकि मा के बगैर बाप नहीं है और बाप मा के बगर नहीं सोवता तो भारतिय परमपरा में अरधनारीशवर का रूप पूजा जाता है आधांग नारी का इस्त्री का और आधांग पुरश का तो ये अर्धनारी सर का स्वरूप ब्रह्मा की सोल और संकर की सोल दोनों कंबाइंड रूप में पायत बजाते हैं और उनमें सिव सुप्रीम सोल तो प्रवेश होकर रहता ही है ये परमात्मा बाप का मुकररर रथ गाया हुआ है इससे पहले दो रथ का वन नमुरली में आया है कौन कौन से रथ एक टेंपरेरी रथ और दूसरा मुकररर रथ टेंपरेरी रथ समसे तालिश से शुरू हुआ और शिष्टी नैन में गायब हो गया और जो मुकररर रथ है वो यग्य के आदि में भी था जिसके द्वारा ब्रह्मा बाबा को अपने साख्षाकारों का रहे से पता चला था ज्यान का जिसके द्वारा बीजार ओपन किया गया था बीजार ओपन करने के बाद जो आधी का कारी है बापका वो समात हुआ बीच में बच्चे की पालना मा के द्वारा होती है तो ब्रह्मा मा के द्वारा 69 तक साकार में पालना हुई और 69 से लेकर के 76 तक अव्यक्त पालना हुई भरपूर ये मा की पालना का कारी काल समात हुआ उसके बाद अव्यक्त पालनी में बोल दिया कि जैसे तुम बच्चे सेवा इस्थान चेंज करते हो कोई नौकरी करता है ना तो ट्रांसफर हो जाता है तो क्या करते हैं सेवा इस्थान चेंज करते हो वैसे ही बाप-दादने भी सेवा इस्थान change किया है रूप वही है सेवा वही है लेकिन इस्थान change हो चुका तो भारत में भगवान का जन्म का आम आना जाता है कौन सा इस्थान है जहाँ भगवान का जन्म भूमे बहुत प्रसिद्ध है हैं भगवान का जो इस्थान है वो विशेश रूप में भारत के अंदर कौन सा माना जाता है। चाहे वो शिवसंकर भगवान हो, चाहे वो राम भगवान हो, चाहे वो कृष्ण भगवान हो, उनका इस्थान विशेश कौन सा माना जाता है। यूपी, तो यूपी में स्थान परिवर्तन हुआ, वो स्थान परिवर्तन होने के बाद, विश्युपिता 76 से ब्राह्मनों की दुनिया में प्रिटक्ष होना चाहिए, या बार की दुनिया में पहले प्रिटक्ष हो जाना चाहिए, तो ब्राह्मनों की दुनिया में ब्राह्मनों ने नमबरवार उस बाप को पहचानना शुरू कर दिया तो बाप का जो संदेश है कि बाप प्रेक्टिकल में सश्टी पर आया हुआ है कहे के लिए आया हुआ है जैसे और धरम पिताएं आते हैं गा बजा के चले जाते हैं दुनिया नीके गिरती जाती है ऐसा करने के लिए आया हुआ है नहीं वो सिर्फ धरम इस्थापन करने नहीं आता धरम इस्थापन करने के साथ साथ राज्य और राजधानी इस्थापन करके जाता है क्या राजधानी भी इस्ठापन करके जाता है तो जो राजधानी इस्ठापन करके जाता है वो स्वरूप कौन सा है राजधानी तो इस्ठापन करता है लेकिन माताओं के द्वारा स्वरक्की गेट खोलता है क्या स्वरक्की गेट खुद नहीं खोलता, किसके द्वारा खोलता है माताओं के द्वारा तो माताओं में भी सबसे बड़ी माता होगी कोई जगत पिता है तो जगदंबा भी होगी तो वो जगदंबा जो है वो भी प्रतक्ष होती है जगत पिता भी प्रतक्ष होना शुरू होता है ब्रामणों की संगमी की दुनिया बाहर की दुनिया की बात नहीं है पहले घर का सुधार होगा या पर का सुधार और उस्थारी दुनिया का सुधार हो जाएगा पहले घर का सुधार घर का परिवर्तन और घर जो है ब्रामणों की संगमी की दुनिया उसे में भी इस्थान बता दिया है जो दुनिया का सबसे बड़ा सेंट्रल प्लेस माना जाता है वो कौन सा सहर है कौन से सहर की सेवा के उपर मुरली में और अव्यस्त बापदादा ने सबसे ज़्यादा जोड दिया है दिल्ली क्यों दिल्ली है बाप का दिल दिल्ली है सुरक की दहलीज दहली नाम भी तो है दिल्ली सुरक की दहलीज भी है दिल्ली नरक की दहलीज भी है क्या दिल्ली पर सबधरवालों ने राजी किया है ऐसा दुनिया का एक भी शहर नहीं होगा जिस पर सब धरम वालों ने राध्य किया हो एक दिल्ली शहर ही ऐसा है जो सारे दुनिया का मात्र परधान शहर है आधी भी देखा जाए जनसंख्या के हिसाब से चाए हिंदू हो चाए मुसल्मान हो चाए सिक्व हो चाए ईशाई हो ज्यादा से ज्यादा संख्या में ज्यादा से ज्यादा परसेंटेज में ये चारों ही मुख्य धरमों के लोग जितना यहां निवास करते हैं उतना और किसी दुनिया के शेहर में निवास नहीं करते, तो भारत है मात्रपरधान देश, और उस भारत माता मात्रपरधान देश का सेंट्रल पेश है दिल्ली, वो दिल्ली में पहले आवाज निकलनी चाहिए, दिल्ली का आवाज सारे भारत में पहुँचेगा इसलिए अव्यत्तबानी में बोला है दिल्ली का सुधार सारे भारत का सुधार दिल्ली का परिवर्तन सारे विश्व का परिवर्तन हो जाता है दिल्ली पर सब की नजर है माने सब धर्म वालों की सब देशों की दिल्ली पर नजर है तो बाप दादा की भी नजर दिल्ली पर है तो दिल्ली कोई चैतन्य के उपर नजर है या जड़ के उपर नजर है कोई चैतन्य दिल्ली है न जगत की माता के रूप में पार्ट बजाने वाली पहले शेतनी का सुधार होगा या पहले जड़ जमीन का सुधार हो जाएगा पहले तो जो प्रदिजित्त करने वाली शेतनी आत्मा है उसका सुधार हो पहले शेतनी का सुधार होगा या पहले जड़ जमीन का सुधार हो जाएगा पहले तो जो प्रदिजित्तु करने वाली शैतन्य आत्मा है उसका सुधार हो वो परिवर्तन हो जाए अभी सब सीताएं रावन की जेल में है या राम के राजी में पहुँच गई तुम सब सीताएं हो सब सीताओं में से कोई एक आद सीता ऐसी है जो राम के राजी में पहुँच गई हो है राम का राजी शुरू कहां से होगा है कोई तो छोटा परिवार बनेगा ना पहले पहले तो एक आई चाहिए जिश्च के जिश्टार में से एक युगल के भी एगर संस्कार मिल करके एक हो जाए तो विश्चनु कहा जावेगा कि नहीं है विश्चनु कहा जावेगा लेकिन विश्चनु के दो हाथ तो होते नहीं कितने होते हैं चार हाथ चाहिए है हाँ माना दो युगल है वो दो यूगल मन चार आत्मों के सुभाव संसकार मिलकर के एक हो जाएं। ऐसे सुभाव संसकार मिलने वाली आत्में बात समान स्टेज को धान करने वाली होनी चाहिए। क्या? उन चार आत्मों में से कितनी आत्मों के लिए सीट फिट्स कर दी है। है, तीन आत्माओं के लिए सीट फिक्स कर दी है, तीन सीट फिक्स हो चुकी है, अब देक्टर बानी में, बोला, कौन-कौन सी तीन सीट फिक्स हो चुकी है, ब्रह्मा सो विश्णू, वो तो एक ही हो गए, ब्रह्मा सो विश्णू बन जाता है, वो तो एक ही हो गए, क्या, बोला है ना, क्या बोला है, कुमार का बताओ, शिव बाबा के कितने बच्चे हैं, कोई कहते हैं, एक ब्रह्मा ही बच्चा है, असली, कोई कहते हैं, है, तीन बच्चे हैं, बाबा कहते हैं, ब्रह्मा सो विश्णू बन जाते हैं, बाकी रहा संकर तो दो बच्चे हुए ना, है, दो बच्चे हुए, तो एक सीट फिक्स किसकी कर दी ब्रह्मा की सीट फिक्स कर दी तो क्या सीट या कुर्सी तो मौझूद हो और बैचने वाला प्रैक्टिकल में मौझूद नहो तो दुनिया मान लेगी है जैसे कुर्सी की दौर होती है और कुर्सियां खाली पड़ी रहें कोई बैचने वाला नहों तो दौर संपन्द मानी जाविए नहीं तो पहली कुर्सी ब्रह्मा की बताई संच्यक्तर जो प्रचक्षता वर्ष मनाया गया था उसके लिए पहले भी मुर्ली में बोल दिया था इन्हें लक्षिमी नार्यान का जन्मक कब हुआ संच्याच्षत में बोला आज इसे दस वर्ष कम पाँच हजार वर्ष हुए माने संच्याच्षत से पीछे चक्कर लगा जाओ तो पूरा चक्कर न लगे दस वर्ष कम रह जाए तो संच्याच्षत ही होगा ना दस वर्ष कम रह जाए तो शेक्तर होगा और दस वर्ष बोवी पूरे कर दिये जाए तो कौन सा सन आएगा संचाचच तो संचचतर के लिए बाबा ने इशारा दे दिया था कि लक्षवी नारण का जन्म रूपी प्रतक्षता होने का जो वर्ष है वो संचचतर है मना संचचतर में ही वो वैश्णो देवी और वो विश्णू उनका पार्ट प्रतक्ष हो चुका था जो दो सीट के लिए इशारा संचतर के मेले में ही दे दिया था तीन सीट फिर प्रतक्ष होंगी इस मेले की सजावट का इनाम दादिया दीदिया देंगी और चैतन्य केहरों की सजावट का इनाम बाप दादे देंगे तीन मूर्तियों को देंगे नमबर वार तीन मूर्तियां प्रतक्ष होंगी तो संचहत्तर में दो मूर्तियां प्रतक्ष हो चुकी लक्षिमी और नारैन इनकी सीट तो पहले से ही प्रतक्ष थी लेकिन तीसरी सीट प्रतक्ष नहीं हो रही थी तो अभी चार से वर्ष पहले से बापदादा ने वो तीसरी सीट की भी घोषना कर दी तीन सीट फिक्स हुई है ब्रह्मा, सोबिश्नू, बाप और जगदंबा जगदंबा तो बच्ची है ना क्या है? जगदंबा किसकी बच्ची है? है? जगदंबा को भी जगदंबा किससे मिलता है चाहे बेसिक में, चाहे एडवांस में बाप से मिलता है तो प्रजापिता ब्रह्मा की बच्ची हुई ना यगि के आद में भी जगदंबा को किसके जगदंबा को किसके जगदंबा मिलता है? बाप से ग्यान मिला और एडवांस में भी बाप से ग्यान मिलता है तो जगद अमबा हुई भले जगत की अमबा है लेकिन ग्यान बाप से मिलता है तो जगद अमबा बच्ची की प्रतक्षता होने के लिए रह गई थी वो भी बोल दिया कि ये तीसरी सीटी भी प्रतक्ष हो गई तो ये तीन मूर्थनिया प्रतक्ष हो जाती है ब्रह्मनों की दुनिया में ब्रह्मा, विश्नु और संकर ये तीन आत्माओं की प्रतक्षता जो है वो सारी दुनिया को इसका संदेश पहुचाना है तब ही बाप की प्रिटक्षिता कही जाएगी या इसके अलाबा कोई दूसरी बात है बाप का संदेश पहुचाना कि बाप तीन मूर्थियों के रूप में संसार में आया हुआ है ये तीन मूर्थियों का जंडा बुलंद करना संसार में जो विश्व विजय करके दिखलावे तब ही तो संदेश पूरा माना जाएगा तो इसके लिए बोला क्या बोला? इतनी आपको प्राप्ति हुई है ज्ञान खजाने की कितनी प्राप्ति? कि प्रैक्टिकल में पार्ट बजाने वाले वर्तमान तीनों मूर्थियों के स्वरूप को आपने पहचान लिया है आपका इतना बड़ा हाल हो चुका ये बेहद का हाल है क्या? हद का हाल नहीं है इतनी बड़ी आपको प्राप्ति हुई है बाप मिला क्या? तीनों मूर्थियों में एक ऐसा स्वरूप भी है जो इस्पेशल बाप का पार्ट है खजाना मिला गुरों का खजाना मिला सक्तियों का खजाना मिला ज्यानदतनों का खजाना मिला और पालना मिली साकार पालना भी मिली और अव्यक्त पालना भी मिली तो कम से कम अपने भाई वेनों को तो संदेश से पहुँचना चाहिए दादी ने तो ऐज़े कह दिया क्या कह दिया देश विदेश में सारी दुनिया में गाउं गाउं में धूम मचाओ तो पहले गाउं गाउं में धूम किसी की मचाओ किस बाप की प्रिटक्षिता करनी है बिंदी बाप की प्रिटक्षिता करनी है क्या कि ब्रह्मा के तन में आया और चला गया इब्राहिम बुद्ध क्राई से गुरु नानक बेवे का नंद की तरह आया राम गया राम हो गया दुनिया नीचे गिरती चली जाती है ऐसे बाप की प्रितक्ष्टा होगी नहीं तो बोला कम से कम अपने भाई बहनों को संदेश तो पहुचाओ क्या संदेश पहुचाओ कि शिव बाप जो तीन मूर्तियों से प्रितक्ष हो चुका है जो तीन मूर्तियों अपनी सीट पर सेट हो चुकी है क्या कोई-कोई को संदेश भी आता है किस बात में ब्रह्मन बच्चों को एडवंस वाले बच्चों को भी संदेश आता है कि बाप तो दिखाई देता है जगत पिता तो दिखाई देता है समझ में आता है लेकिन जगदंबा तो दिखाई भी नहीं देती तो हो स़कता है कि जगदंबा का पार्टर नहो लेकिन शास्त्रों में बक्ति मार्ग में जगदंबा का मंदर कहां दिखाये जाता है गुफ़ा में गुफा माना? गुप्त है अभ्यक्तवानी में भी बोला मा अभी घुंगट में है नहीं अभ्यक्तवानी में नहीं संदेश में घुंगट में है माना जो घुंगट में है वो हमेशा घुंगट में नहीं रह सकता वो भी प्रतच होगी तो संदेश तो पहुँचना चाहिए किनके बीच संदेश पहुचना चाहिए? बाहर की दुनिया के अंदर या ब्राह्मनों की दुनिया के अंदर? ब्राह्मनों की दुनिया के अंदर संदेश तो पहुचना चाहिए, उलहना तो नहीं देंगे ना? क्या यह लहना देने की बात है। कित्र मूर्थी शेवबात तीन मूर्चियों के रूप में, पत्यक्ष रूप में, ब्राह्मन परिदार के बीच में इतने साथ से कारी करता रहा। हैं। और तुमको मालूम था। बड़ी-बड़ी ब्रह्मा कुमारियों को भी पता है। क्या? जो बड़ी-बड़ी इंचार्ज ब्रह्मा कुमारियां उनको सब को पता है। कि ये तीन मूर्थियां हैं, तो कम से कम अपने भाईवेनों को संदेश पहुचना चाहिए। बाहर की दुनिया की बात छोड़ दो अभी। या? तीन साल ब्रह्मा की मूर्थि के पूरे हुए और तीन साल संकर के भी पूरे होने जा रहे है। संशेत्तर से लेकर के तीन साल का पूरे होते हैं। 2006, 2006 में चंकर का पार्ट भी संपन्य स्टेज को पहुंच जाएगा, जब संपन्यता होती है तो प्रतक्षता भी हो जाती है, तो संदेश तो पहुंचना चाहिए ना, और दो मूर्तियां पूरी परतक्ष हो जाएगी, बाप और अम्मा परतक्ष हो जाएगी, तो माअबाप का कंबिनेशन होने पर क्या होगा, विशनू तो परतक्ष हो ही जाएगा, तो कम से कम ब्राह्मनों की दुनिया के अंदर तो संदेश पहुचाओ दादी ने तो भले कह दिया क्या कह दिया कि सारी दुनिया में धूम मचाओ माना बाबा का इशारा है कि अभी सारी दुनिया में धूम होने वाली नहीं है पहले ब्रामनो की दुणिया में तो धूम में चालो है। कम से कम ब्रामनो की दुनिया वाले ओलहना तो नहीं देंगे। किसो बात का ओलहना। अरे दादा जी, अरे दीजी, अरे दादी जी। आप सब कुछ जानते थी तीनों मूर्थियां कौन सी हैं। और आपने हमको नहीं बताया, हमको पता ही नहीं चलने दिया, आपको सब कुछ पहले से पता था, आपने हमसे छुपा लिया, क्या हम ब्राह्मन परिवार के भाती नहीं हैं, तो संदेश जरूर देना आवस्चे के, क्या? संदेश देना, ब्राह्मन परिवार के सभी बच्चे को ये संदेश मिलना जरूरी है, कि वो तीन मूर्चियां जो प्रेक्टक्ष में, प्रेक्टिकल में, इस समय ब्राह्मनों की दुनिया में पायट बजाए रही हैं, उनकी पहस्यान हर ब्राह्मन बच्चे को होनी चाहिए और इसमें मुश्किल क्या है? क्या? तीनों मूर्तियों की प्रतक्षता में शुव बात की प्रतक्षता करने के लिए मुश्किल क्या बात है? हर एक जोन अपने अपने जोन के साइड अपने अपने जोन के साइड को ये जिन्मेवारी बाट दो और क्या है क्या क्या करो तो यह जिम्मेवारी बेसिक वाले बातेंगे यह जो एडवन्स वाली ब्राह्मनों की दुनिया के लोग है वो जिम्मेवारी बात सकते हैं एडवन्स की दुनिया के लोग हैं वो यह जिम्मेवारी उठा सकते हैं क्योंकि बेसिक वालों को तो पता ही नहीं है उनको तो संदेश मिलना अभी बचा हुआ है बेसिक नानिज लेने वाले ब्रहमन बच्चों को और समात्र बच्चों को अभी तीन मूतियों का संदेश मिला है तो अपने अपने जोन के साइड को बाटो और क्या है हर जोन में कितने सेंटर है बेसिक में तो सेंटर है और एडवांस की दुनिया में कौन से सेंटर है गीता पाथ चाल है अगर मिनी बदनों को सेंटर कहा जाए तो भी जिने चुने नौ है कितने नौ एक-एक सेंटर को भी बाटो तो क्या बड़ी बात है देखो मदुवन में सेवा होती है वरगी करण की उससे आवाज चारो और फैलता है आप देखेंगे जब से ये वरगी करण की सेवा शुरू हुई है तो IP क्वालिटी में आवाज ज्यादा फैला है जो इंपर्टेंट परसंस हैं उनके बीच में आवाज फैल गया वी वी आईपी की तो बात छोड़ दो जो वेरी वेरी इंपर्टेंट परसंस हैं उनकी तो बात छोड़ो उन्हों को तो फुर्सक नहीं है वो तो बहुत उंचे उंचे आउदे वाले हैं और बड़े बड़े प्रोगाम किये हैं उससे भी आवाज तो फैलता है अभी देहली और कलकत्ता कर रही है ना क्या बड़े बड़े प्रोग्राम देहली और कलकत्ता कर रही है ना अच्छे प्लेन बनाए रही हैं क्या देहली वाले भी अच्छे प्लेन बनाए रही हैं और कलकत्ता वाले भी अच्छे प्लेन बनाए रही ह में मेंनत भी अच्छी कर रहे हैं। बाप दादा के पास समाचार पहुचता रहता है। क्या? दिल्ली वानों का और कनकत्ते वानों का विशेश सेवा का समाचार बाप दादा के पास पहुचता रहता है। दहली का आवाज फारण तक पहुचना चाहिए। क्या ? आवाज कहां से निकलेगी ? हैं ? दिल्ली से आवाज तो निकलेगी लेकिन कहां तक आवाज पहुचनी चाहिए दिल्ली की ? फारेन तक आवाज पहुचनी चाहिए क्योंकि फारेन है फारेन करने वाला मीडिया वाले क्या करते हैं शिर्फ भारत तक मीडिया वाले अगर आवाज फ्यलाएंगे तो कहां तक आवाज पहुचेगी भारत तक फारण में आवाज आवे कि देहली में ये प्रोग्राम हुआ क्या बाप दादा की तीन मूर्थियों की प्रिटक्षता का ये प्रोग्राम देहली में संपन हुआ और कलकत्ता में ये प्रोग्राम हुआ देहली के लिए क्या बोला है अव्यक्त वाने में बोला है देहली है स्थापनाकारी बंबई है बिनाशकारी क्या दमाधम बंब छोड़े जाएंगे ज्ञान के और ब्रामनों की संगमिगी दुनिया में जो आशुरी तत्तो काम कर रहे हैं उनका डब्बा गोल कर दिया जाएगा तो फारिन से आवाज आवे कि दहली में ये प्रोग्राम हुआ कलकत्ता में ये है प्रोग्राम हुआ क्योंकि कलकत्ता के लिए बोला है कलकत्ता आवाज फैलाने में सहयोगी बनेगा ये वहाँ का आवाज इंदिया में आवे इंदिया के कुम्ब करन तो विदेश से जागने है ना क्या क्या जागने कौन जागने भारत के जो कुम्ब करन है जिनके कानों पर तीन मूर्तियां कारी कर रही है प्रैक्टीकल में उनके कानों पर जुल नहीं रहें रहे है इस बातको मान नहीं रहे है क्या कितिन मूर्तियों के रूप में परमात्मा बाप शेवत आ चुका है तो भारत के कुम्वकरन बाहर की दुनिया में है या ब्रामनों की दुनिया में है जो संकल्प कर रहे हैं संदे से फैलाए रहे हैं क्या क्या संकल्प का धूम बचाने के लिए बोला कि बाप बिंदी आया हुआ है ब्रह्मा के तन में आया था ब्रह्मा का चोला छूट गया अब बाप राजधानी स्थापन कर रहा है स्वर्ग स्थापन कर रहा है ये धूम फैलाओ तो वो तो सोय हुए हैं ये धूम फैलाने की ब ये बात प्रतक्छ नहीं होती, फाबित नहीं होती, निराकार साकार के दोरा इस सस्ती पर आकर स्वर्ग ष्ठापन करता है, तो दुनिया उसे निराकार बाप के सुख देने की प्रेक्रिया को याद करती है। परमात्मा बाप को सारी दुनिया सुख़दाता की रूप में याद करती है, कोई भी धर्म का चयोन हो, भगवान को तो सम्बानते हैं, तो भगवान से कुछ जरूर प्रैक्टिकल में प्रापती हुई होगी ना, ऐसे थोड़े ही, कि जैसे और धर्म पिताएं आये और आकर क गाल बजा के चले गए और दुनिया नरक बनती गई, नहीं, परमात्मा बाप इस सश्टी को नरक से सर्ग बना करके जाता है, तो ये आवाज जो भरतवासी कुम करना है, उनके कानों तक पहुंचे, विदेश से ये जागेंगे, जागने तो है ना, तो विदेश की खबर क महत होता है, क्या कहा, माने जो भारत के कुमबकरन है, जब कल्यूक का अंत होता है, तो सारे बड़े-बड़े जो सन्यासी हैं, वो कहां भागने लगते हैं, विदेश में भागने लगते हैं, महेश योगी हवाईजाज पर ही चड़े रहते, कहां का चकर लगाते रहते, व बड़े बड़े और कोई भी हो, वो विदेशों में उनका प्रभाव जादा हो जाता है। तो यही सूतिंग, ब्रामनों की संगम दुनिया के जो विदेशी, आत्माओं को जगाने के लिए कारी है। ब्रामनों की दुनिया के संगम यूभी कुम्र करना कर रहे हैं। कि दुनिया में धूम मचाओ, यह दुनिया में धूम ऐसे नहीं फैलेगी। भारत में प्रोग्राम और समाचार विदेश की ख़बरों से पहुचे। तब यह चार ओर फैलेगा। क्या कहा। भारत में प्रोग्राम हो और समाचार विदेश के अख़वारों में पहुचे जाए। तब चार ओर फैलेगा। बारत का आबाज विदेश में पहुँचे और विदेश का आबाज भारत में पहुँचे तो उसका प्रभा हो जावेगा। अच्छा है। प्रोग्राम जो बना रहे हैं अच्छे अच्छे बनाए रहे हैं। कौन? कौन बनाए रहे हैं? दिल्ली वाले और कलकत्ता वाले. बाप दादा देहली वालों को भी महबत के महनत की मुबारक देते हैं. क्या? देहली वालों को किसे महबत है? है? देहली वालों को सबसे जास्ती फकुर किसका होगा? बारक देहली वालों को दिल्ली का फकुर होगा? इलाबाद वालों को किसका फकुर था? जो हरवार एलेक्षन में नहरु जी कहां से ख़ड़े हो जाते थे? हैं एडाबास से खड़े हो जाते थे न वहां से जीतते थे तो देली वालों को किसका फखुर है दिल्ली का फखुर है कि दिल्ली हमारी राजधानी है राजधान राजाओं की धारना सकती है कलकत्ता वालों को भी इन एडवांस मुबारत हैं प्रोग्राम करने के लिए क्योंकि सहयोग इसने है और हिम्मत जब तीनों बाते मिल जाती है तो आवाज बुलंद हो जाता है क्या? आपसी सहयोग भी हो आपसी इसने भी हो और उमंगुलाश हिम्मत भी हो आवाज फैलेगा क्यों नहीं फैलेगा? क्या का? है? आवाज क्यों नहीं फैलेगा? अभी मीडिया वाले ये कमाल करना कहां के मीडिया वालों की आवाज सारे भारत में पहुँचती है? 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 और कोई दूसरे शहर के मीडिया वालों की आवाज सारे भारत में नहीं पहुचती है? जिनकी आवाज सारे भारत में पहुचती है? दिल्ली की, तो बोला, अभी मीडिया वाले ये कमाल करना, सभी ने टी-वी में देखा, ये टी-वी में आया, दिल्ली में मीडिया का एक हिस्सा टी-वी भी है, अकवार तो होते ही हैं, लेकिन रेडियो और टी-वी भी मीडिया का एक हिस्सा है, तो टी-वी में देखा, टी-वी में आया, वो तो देखा, क्या देखा कि बेसिक नालिज की बाग तो टीवी में आई शिर्फ यह नहीं शिर्फ इतना ही नहीं कि टीवी में आया वो तो भारत में आ रहा है अभी और विदेश तक पहुँचो अभी देखेंगे ये साल आवास फैलाने का कितना हिम्मत और जोड़ सोर से मनाते हो क्या कहा कौनसा साल है खुदर तीस साल पूरे हुए तो संचेतर में प्रतक्षता वर्ष की शुरुवात हुई बाप का प्रतक्षता वर्ष शुरू हुआ शुरू होने में और आंतो होने में कितना टाइम बता दिया है शुरू होने में और पूरी प्रतक्षता होने में कितना टाइम बताया तीस साल बाप का प्रतक्षता वर्ष शुरू हुआ सन शेक्तर से और दो हजार शे तक पूरा होना चाहिए पूरी प्रिटक्षता हो जानी चाहिए तो बोला यह साल आवाज फैलाने का कितना हिम्मत और जोड़ सोर से मनाते हो यह अभी देखेंगे मना इस साल आवाज तो फैलेगा लेकिन आवाज 100% नहीं फैलने वाला है आवाज फैलेगा लेकिन बहुत कुछ फैलेगा परसेंटेज में लेकिन 100% नहीं फैलेगा इसलिए बोला अभी देखेंगे यह साल आवाज फैलाने का कितना हिम्मत जोड सोर से मनाते हो बाप दादा को समाचार मिला कि डबल फारिनर्स को बहुत उमंग है जगा जो डबल फारिनर्स हैं उसको बहुत उमंग है है ना अच्छा है एक दो को देख और भी ज़्यादा उमंगाता है जो ओटे वो ब्रह्मा बाप समन अच्छा है ओम सन दादी को जो संकल पाता है वो तो कुम करनी संकल्प है क्या उनकी तो बुद्धी में ये बात है है नहीं कि कौन सी बात की दूम मचनी है अच्छा है इसलिए बोला दादी को भी संकल पाता है तुम बच्चों को संकल पाता है तो दादी को भी संकल्प आता है, तुम्हारा संकल्प है बेहद में, और दादी का संकल्प है हद में, बिजी करने का तरीका अच्छा आता है, किसको? दादी को, अगर ये भक्तिमार के टंटे में जिग्यासुओं को न उल्या दे, तो एडवांस पार्टी का नाम जल्दी ब ब्राह्मनों को जो बेशक में ब्राह्मन चल रहे हैं, उनको विजी करने का तरीका दादी को अच्छा आता है, कोई न कोई प्रोग्राम में दुनिया भी तरीके से उल्याय देती है, अच्छा है, ये इस बात की निमित्त है, क्या? असली बात से बुद्धी का योग बच् करके और बक्ती मार्ग में लगाए देना, बक्ती कहां से आती है, रावन से, और ज्ञान कहां से आता है, राम से, अच्छा, ओम शान्ति, एं, मंसा एकागर तो करो फेले, एं, अम्रत बेला तुदार होगे, तो मंसा भी एकागर होगी, बांबे बानों का तो, कमाल है, क्या कमाल है, है, आवाज पहलाने का कमाल है, बांबो पोड़ने का कमाल है, बांबे में आ, बांबो पूटे हैं, प्रेक्टिकल में, बांबे जब एडवांस में निकला था, तो वहाँ सूल बांबो, और ग्यान के बांबो भी छूटे थे, कौन से सन में, दाउद, 92, 92, 92, 93 की बात है न, आधी, तो आधी में हुआ, तो अंत में भी होगा, बोला है बाबाने से बत्ती मारों में इस चित्र बनाया है, उसमें ब्रामनों कोड़ा दिया है, मस्तक में देवताओं को दिखाया है, बोजाओं में चत्रियों को दिखाया है, लेकि जो चोटी में ब्रामन दिखाये जाने चाहिए, वो ब्रामन नहीं दिखाये, तो चित्र में तो ब्रह्मा कुमारियों की तरह बहले तुम भी दिखा दो क्या चित्र में दिखाना जरूरी है या चैतने में दिखाना पहले जरूरी है पहले चैतने में दिखाओ तुरिया में चित्र भी कब बनते हैं क्योंकि जड़ बनाना तो बहुत आसान होता है जड़ जंडा लहरा दो कपड़े का अपने अपने घर में चाहे जितने जंडे लहरा दो लेकिन जो शरीर रूपी तीन बस्त्र है उनके संगट अनका जंडा लहरा या जाए ब्रह्मा विशुं संकर रूपी जो तीन बस्त्र है उनका जो संगटन है जिसकी यादगार जंडा बना हुआ है उसकी प्रत्ष्यता हो उसका नाम बुलंद हो संसार में ये विशु की विजय करके दिखला मैं तब बात है अब यक्त बाप दादा है तारे भी बहुत देते रहते हैं बोला भी है ये कपड़े के जंडे से चाई से लहरा दो रोज लहरा आते रहो आजी अन्या आटो मेंचे सर्विस हो रही है बले गीता पाट सालों में संख्या ज्यादा नहीं दिखाई परती है लेकिं सर्विस फिर भी कर रहे हैं बादा बिहार में इसना ज्यादा यह नहीं है की बिहार में एड़ोंस पाटी के जाए बिहारी लोग आँर बिहार के लिए बहुत बटकते है उन्हें आँर बिहार ज्यादा चाहिए तो jeśli इसशवरी ग्यान में भी प्रक्ता हो जाता है, आहार भी आहार की चक्तर गुद्ध, अच्छा, रंगावाद हो रहा है, अच्छा